Hello friends, welcome back to my channel Tech Studies. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ table tag के दो attributes rowspan और colspan. अब ये दोनों एट्रीब्यूट हम किस पर्पस के लिए यूज़ करते हैं अपनी टेबल में और कैसे यूज़ करते हैं और कहाँ यूज़ करते हैं, वो मैं आपको अपनी इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूँगी with the help of code. चलिए, तो उससे पहले मैं आपको एक टेबल दिखा देती हूँ कि इस तरह की अगर आपको टेबल क्रिएट करनी है तो वो हम कैसे करेंगे, उसमें क्या attributes और क्या हम टैग अप्लाई करते हैं। उसके लिए मैंने आपके लिए एक वीडियो पहले से ही अपलोड किया हुआ है। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में मैंने इस वीडियो को, इस टेबल को क्रिएट करने का जो लिंक आपके साथ शेयर किया, आप उसको ओपन करके देख सकते हैं और जैसे मर्जी आप अपनी टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। चलिए, तो अब मैं आपको बताऊँगी टेबल के दोनों एट्रीब्यूट rowspan और colspan. उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारी ये जो टेबल होती है इसमें ये दोनों एट्रीब्यूट का वर्क किस तरह से दिखेगा। तो मैं इस टेबल की हेल्प से आपको पहले एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ पर एक टेबल जो मैंने पीपीटी में बनाई हुई है, अगर आप चाहते हो ये तीन कॉलम्स या चार कॉलम को एक ही कॉलम बनाना, मर्ज करना, तो हमारे पास ऑलरेडी एक ऑप्शन होता है मर्ज सेल। हम ऐसे कर देते हैं इस ऑप्शन को क्लिक, तो ये सेल मर्ज हो जाती है। अगर आपको रोज़ को मर्ज करना होता है तो आप ऐसे सेल्स को सेलेक्ट करते हैं और मर्ज सेल कर देते हैं, आपकी सेल्स मर्ज हो जाती है। अब यही चीज़ हम अपने वेब पेज पर कैसे अप्लाई करेंगे with the help of code, वो मैं आपको दिखाऊंगी। और ये दोनों attributes हम इसी पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। rowspan के लिए, रो को मर्ज करने के लिए rowspan और कॉलम्स को मर्ज करने के लिए colspan. चलिए, तो मैं एक कोड ओपन कर लेती हूँ जो कि मैंने आपके लिए पहले से ही लिखा हुआ है। इस कोड में मैं ये दोनों attributes आपके साथ शेयर करूँगी और एक्सप्लेन करूँगी ये कैसे वर्क कर रहे हैं। चलिए, तो यहाँ पर मैंने आपके लिए एक टेबल बनाई है। ये मेरी फर्स्ट रो है, ये मेरी सेकंड रो है, ये मेरी थर्ड रो है। तो अब मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी colspan मीन्स मुझे दो कॉलम को आपस में मर्ज करना है। दो कॉलम्स के फर्स्ट सेल को हमें मर्ज करना है। जैसे कि इसमें, इस टेबल में स्टूडेंट नेम वाला सेल और कंप्यूटर वाला सेल, ये दोनों कॉलम्स के सेल हैं। इन दोनों को आपस में मुझे मर्ज करना है, तो मुझे अपने कोड में लिखना होगा। ये देखिए, स्टूडेंट नेम का एक कॉलम है, ये सेल है ये, और कंप्यूटर का है ये दूसरा सेल। इन दोनों को आपस में मर्ज करना है, तो मैं इस वाले टैग के साथ, टी एच टैग के साथ मैं लिख दूंगी colspan और इज इक्वल टू लगाकर यहाँ पर मुझे एक वैल्यू देनी है। अब मैं यहाँ पर क्या वैल्यू दूंगी, मैं यहाँ पर टू लिखूंगी। अब मैं यहाँ टू क्यों लिखूंगी, क्योंकि मुझे दो कॉलम के सेल को, दो सेल को आपस में मर्ज करना है। अगर मुझे स्टूडेंट नेम, कंप्यूटर और मैथ्स इन तीनों सेल को मर्ज करना होता तो मैं यहाँ पर लिखती थ्री।
वन टू थ्री ये तीनों मर्ज होकर एक हो जाएंगे। अब इन दोनों को मुझे यहाँ से हटा देना है क्योंकि ये जब आपस में मर्ज हो जाएंगे तो ये एक ही कॉलम बनेगा, एक ही सेल बन जाएगा, तो ये दोनों सेल की मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं इसको यहाँ से डिलीट कर दूँगी। अब मैं अपने इस पेज को सेव करती हूँ और आपको रिजल्ट दिखाती हूँ कि कैसा होगा। इसका नाम मैं दे देती हूँ rowspan and colspan. वैसे आप छोटा सा ही नाम दे सकते हैं, अभी आपके हेल्प के लिए मैंने ये दोनों नाम लिख दिया है। चलिए हम डेस्कटॉप इसको सेव करेंगे, डेस्कटॉप पर सेव। चलिए हम जाकर देखते हैं कि हमारा कोड किस तरह का, हमने जो लिखा है उसका रिजल्ट किस तरह का आता है। वेब ब्राउज़र पे गए, ये देखिए यहाँ पर आपको ये तीन जो हमारे सेल थे वो तीनों मर्ज हो गए हैं और एक ही सेल आ रहा है। ठीक है, तो ये तो था हमारा colspan. आप साथ में इंग्लिश को, हिंदी को, इनको साथ में भी मर्ज कर सकते थे। उसके लिए आपको क्या करना होगा, दोबारा से कोड पर जाना है, इसको थ्री की जगह आपको फाइव करना है और इन दोनों को यहाँ से डिलीट कर देना है। सेव करेंगे, वापस से अपनी कोडिंग पर जाएंगे और रिफ़्रेश करेंगे। ये देखिए ये एक कॉलम बन गया। तो इस तरह की टेबल भी हमें बहुत केसेस में क्रिएट करनी होती है कि यहाँ पर हम एक बड़ी सी हेडिंग लिखें तो वो आप लिख सकते हो। चलिए वापस से कोड पे जाते हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगी rowspan. हम rowspan कैसे करेंगे। rowspan करने के लिए मुझे क्या करना होगा, दो रोज़ को आपस में मर्ज करना है मुझे। ठीक है, दो रोज़ को मर्ज करने के लिए अब आप ये ये तो पूरा एक ही हो गया, तो अब मुझे प्रिया और ये नेहा, ये दो सेल, इन दोनों को आपस में मर्ज करना है। तो मैं क्या करूँगी, ये मेरा प्रिया वाला सेल है और ये दूसरा मेरा ये नेहा वाला सेल यहाँ पर है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगी इस वाले जो ऊपर है सेल, उस वाले टैग के अंदर, टीडी टैग के अंदर मैं लिखूंगी यहाँ पर rowspan is equal to two. चलिए थ्री लिखा होता तो उस नेहा नाम के नीचे एक और सेल होता तो वो भी मर्ज हो जाता। अभी तो हमारे पास है ही नहीं एक और सेल उसके नीचे, तो मैंने यहाँ टू ही लिखा, सेव किया, वापस से कोड पर गए और देखें, ये देखिए ये एक ही नाम हो गया। अभी देखिए आप यहाँ पर नेहा भी लिखा हुआ है, ये शिफ्ट हो गया। शिफ्ट इसलिए हुआ है क्योंकि मैंने यहाँ पर इसको डिलीट ही नहीं किया था। मीन्स ये सेल रहे, आप चाहते हो कि रहे तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन आप चाहते हो कि ये उसके साथ मर्ज हो जाए तो ये हट जाएगा यहाँ से। इसको मैं डिलीट कर दूंगी और सेव करूंगी। अब देखेंगे रिजल्ट, ये देखिए वो हट गया है। अच्छा, तो ये हमारा हो गया ऐसे। अब आप चाहते हो कि आप ये चारों सेल को मर्ज कर दो एक साथ। अभी तो हमने क्या देखा, दो कॉलम को एक साथ मर्ज किया तो ऐसे हुआ, या फिर हमने दो रोज को मर्ज किया तो ऐसे हुआ। अब मुझे ये दो सेल, ऐसे चार सेल को एक साथ मर्ज करना है, ऐसे वाले चार सेल को, कि दो उसमें कॉलम्स हो और दो उसमें रोज हो। ठीक है, दो कॉलम हैं और दो ही रोज हैं।
तो अब इसको हम कैसे करेंगे? तो हम जो भी एट्रीब्यूट अप्लाई करेंगे वो इस वाले सेल में अप्लाई करेंगे। जो हमारा सबसे डायगोनल में अगर हम देखें तो सबसे कॉर्नर में जो लेफ्ट साइड के कॉर्नर में जो सेल होता है उसी सेल पर हम अपना एट्रीब्यूट अप्लाई करते हैं। उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो नीचे सेल आते रहेंगे उसमें वो मर्ज होता चला जाएगा। तो 87 वाला जो सेल है ये आपस में अपने आप में ये चारों सेल को मर्ज कर लेगा। कैसे करेंगे? हम वापस से कोड पेज पर जाते हैं। 87 वाला सेल मेरा ये है, तो मैं यहाँ पर दोनों एट्रीब्यूट अप्लाई करूँगी अब, colspan भी और rowspan भी। क्यों? क्योंकि मुझे दो कॉलम्स को मर्ज करना है और दो ही रो को मर्ज करना है। तो पहले मैं यहाँ लिखूंगी colspan is equal to two, inverted comma में टू। अब मैं यहाँ स्पेस दूंगी एक, आ, मैंने एक्स्ट्रा एक आ, वो लगा दिया है कॉमा, मैं टू लिखूंगी। अब मैं यहाँ लिखूंगी rowspan is equal to और यहाँ मैं फिर टू लिख दूंगी। इसी लाइन में हमें दोनों एट्रीब्यूट अप्लाई करने हैं। यहाँ सेव करेंगे और अब आपको क्या करना है, एक और बात, आपको यहाँ इस दोनों सेल को, ये देखिए 67 वाला सेल और 87 वाला सेल भी मर्ज होना है और यहाँ 67 और यहाँ 78 भी मर्ज होना है। इट मीन्स ये तीनों सेल को हमें यहाँ से, जो हमने यहाँ पर क्रिएट किया हुआ है, इनको यहाँ से हमें डिलीट कर देना है। पहले मैं बिना डिलीट करे दिखाती हूँ कैसा होगा ये। सेव और रिफ्रेश, ये देखिए ये बन गया एक, ऐसे बन गया पूरा। यहाँ पर दो कॉलम और दो रोज को उसने मर्ज तो कर लिया, लेकिन ये जो बाकी के इसके साथ मर्ज होने थे वो शिफ्ट हो गए ऑटोमेटिकली। ठीक है, हमें शिफ्ट नहीं करना, हमें उनको साथ में मर्ज करना है। तो यहाँ से इसको मैं हटा दूंगी और यहाँ से इन दोनों को भी हटा दूंगी, डिलीट, सेव। वापस से जाते हैं, इसको रिफ्रेश करते हैं। ये देखिए अब वो प्रॉपर एक टेबल के फॉर्म में आपको दिख रहा है। इसमें सिमिलैरिटी भी दिख रही है। अगर आपको कुछ इस तरीके का कि आपको दो सेल कहीं पे बीच में मर्ज करने हैं या चार सेल या पांच सेल या छः सेल बीच में आपको कहीं पे भी मर्ज करने हैं तो वो आप कर सकते हो। जैसे कि आपने इस पीपीटी में देखा है बहुत सारे रोज एंड कॉलम्स हैं। अगर आपको इसके बीच के ये चार ये नाइन सेल्स को मर्ज करना है तो आपको यहाँ पर सारे सेल सेलेक्ट करते हो आप और मर्ज पर क्लिक कर देते हो, तो इस तरह से कुछ बन जाता है। तो ऐसा ही आप अपनी इस टेबल में भी कर सकते हो। ठीक है, तो ये था मेरा कुछ एग्जाम्पल जिसकी हेल्प से मैंने आपको रो rowspan और colspan एक्सप्लेन किया है। अगर आपको इस वीडियो में कहीं भी कोई भी डाउट होता है तो आप मेरे comment section में मुझसे वहाँ पर क्वेश्चन पूछ के मुझसे अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलूंगी कुछ और वीडियोस के साथ, कुछ और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then bye bye.